अस्सलाम उलेकुम दोस्तों तो आज है हमारा कौसरनाग लेक ट्रक का दूसरा दिन जो कि हमारे लिए खुबसुरत होने के साथ साथ थोड़ा बहुत चैलेंजिंग भी था बट क्या आपको जानना है तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं अस्सलाम उलेकुम गुड़ मॉनी सबाँ पांच बज़ रहे हैं सुब़े के और उठ सुके हैं हम लोग अभी जल्दी जल्दी से हमें खाने पेने का इंदजाम करना है क्योंकि हमें आज कॉसर ना गाना है ठीक है तो भी बेना किसी देरी के चलते हैं हां जी दोस्तों तो अभी चाय बन रही है और हम लोग खाना भी बनाने वाले हैं बाकिस सब जो भी होगा ना मैं आपको आगे अपडेट देता रहूंगा तो यह मैं आपको बता देता हूं जो नेटवर्क का मैंने आपको बोला था तो यहां पर हमारा टेंट है ना और यह जो यह यह है यह चोटी यह वाला इस मलाईश पें चड़कर यहां पर तो वहांपे अटल का नेटवरक है और यह जो यह है यहां के यहां हमारे धैट के समय आपना सेट measures यहां पर यहां लोग सबजी की यहाँ चाए बन रही है यह देखिए यह हमारी सुबह सुबह आपर हाउना अंज बनन रही है यह लोग लगे हुए है काम पे शिराध हंकल और बाबा आलू छील रहे हैं आलू प्याज तो यह सबजी की प्रपरेशन हो रही है बागी बच्चे लोग अभी अंदर है और संराइज जो होने वाला है वहां से होने वाला आप लोग आस्मान देख सकते हैं कैसा कैसा हो रखा है बादल हलके हलके पैस है बादल के और यहां से संराइज होने वाला जो हम संराइज से पहले ही उठ चुके हैं और आज यहां से होते हुए हमें वहां से इधर को लेफ्ट को मुड़ना है लेफ्ट को फिर आगे उपर एक चड़ाई आती है खड़ी चड़ाई उसको चड नहीं पर बालाब नहीं पर में उने कंसरना के लिए चाय वगैरा का समान ले लिया अपने फिर निकल चुके हैं मैं ब्यूटैन ही भूल लिया था लेकिन अभी ले लिया है तो यह आप देख सकते हम लोग चल रहे हैं और यहां पे एकलाब सा हल्का सा और जबरतास सीने माहौल है मौसम बढ़िया है तो इंशालला उमीद यही करते हैं कि आज का हमारा सफर अच्छा रहे और आज हम कोशिश कर रहेंगे पूरी-पूरी के हम लोग आप किस कॉंगवर्टन जाए क्योंकि कॉंगवर्टन में नाइट से करना इजी भी है और मजा सब्सक्राइब करेंगे तैय करने की खर अभी चलते संड्राइज हो चुका है सब्सक्राइब कर पाए क्योंकि उससे पहले हमें समान वाइंडब करना था और निकलना से तो ज्यादा बाते नहीं करते हैं फोकस करते ट्रेल पर लेट्स गो करते हैं बहुत बुरा हाल हो रहा है माशा-लला पसीना हो रहे है बहुती इस्तार्ना किसुम का ट्रेक है और बहुती मजा आ रहा तो इस तरह का प्रेश पे होना चाहिए सअध करे अच्छा बढ़ में बर्फ आ पेमे लाटुब कर यह देखंगें तो यह देखिए जुने आई कि यह देखिए बर्फ पहाड़ında आज है तजॉदह जुलाई 2014 और हम आए हैं बर्फिले पहाड़ों पे तो जहां दूर दूर-दूर तक बारिश का इसकी ठंड़ा कितनी तेज फील हो रहे हैं लाजवाब है माशाल्ला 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 बहुत अच्छा लगा बराबर 30 मिनिट हो चुके हैं हमें हमारे कि पर उनिकले हुए वजहां पर हमने लाज नाइट स्टे किया और आश पच्छीज बज रहे हैं अभी और हम लोग एक जगाप के मतलब हम्हेना से जवाब निकलता है कोशर नाकी और वहां पर एक जगह कॉल कर सकते हैं नाको जगा दिखा देता हूं यहां पर यह जो जगह यह यह जो पत्थर है इसके इतने एरिये में नेट्वर्क आता है फिर से हम दूग निकल चुके हैं लेकिन मैं आपको रास्ता दिखाने चाहरा था यह रास्ता है कौन सरना के लिए आप मेक्शूर करें अगर आप नहां पर आएं आप जूते बगरा अच्छे कॉल्टी के लाएं है अगर आप लाते हैं तो आपका ट्रक इजी होगा है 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 पर सबन पर सबहुंग जब तो अभी एक फाइनल टास्क है हमारा जो लोग कॉसरनाग आया है उन लोग को पता होगा कि लास्त वाली जो आखरी चड़ाई है उस सबसे ज़्यादा टफ होती है और सबसे ज्यादा टफ वही मानी जाती है पूरे कॉसरनाग के ट्रेक में ठीक है तो उसी के अभी धामन में है हम अभी थोड़ा सा प्लेन है और यह आपको ट्रेल दिख रहा होगा यह ऐसे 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 वहां से फिर उधर को तो इसके उस पार है कॉसरनाग ठीक है और यह जो दरिया जाता है हमारे एहरबल से मतलब जो दरिया विश्यो है तो उसकी वह एक हो गया वहां से एक है और इस वाले पहाड से भी कुछ शाखे आती है तो यह पूरी शाखे मिलाकर हमारा दरिया विश्यो बनता है ठीक है तो जो लोग इतनी हाइट पर फौत होते हैं उनकी मजार ऐसे यहां पर बनाई जाती है तो आप लोग देख सकते हैं मजार है और इसमें दो कपरे भी है और नजार आप लोग दिखिए खुबसूरत भी है डरामना भी है दोनों चीजे मिलेगी आपको पाड़ों पर और फ वह इसलिए क्योंकि पापा का वेट 90 प्लस केजीज है और वह कौसरनाग पहुंच चुके हैं तो मतलब पापा जैसे वेट वाला इंसान कौसरनाग पहुंच गया है और माशा अल्ला लुक अट दिस व्यू दा माइटी कौसरनाग आज इम्रान को भी हम कौसरनाग लेके आ कौसरनाग और बराबर एक्जेक्ट धाई घंटे लगे हमें महिनाग से जहां पे हम लोग रात को रुके थे वहां से बराबर धाई घंटे लगे हमें कौसरनाग पहुंचने के लिए हां जी तो हम लोग कौसरनाग पहे हैं यहां पर अभी एक भाई साब का फोन गिर गया था पानी में तो मैंने डुकी मारके निकाला फोन और यहां पर आप आप सब लोग जानते होंगे कश्मीर के सबसे फेमस सिंगर जो है इश्वा कवा भाई वो भी यहां पर आयोए हैं वो देखिए वो वहां पर यह इश्वा कवा है यह देखिए इनके साथ हम सबने फोटो शूट किया जो आप अभी इसके बाद देखेंगे तो अभी जा रहे हैं घर की तरफ तो बहुत ज़्यादा मज़ा रहा है भी हम लोग यहां पर चाई बना रहे हैं सबी बैठें देखो आप कैसा लग रहा है पापा बहुत बढ़िया लग रहा है बहुत जबर्दस माशालला आज का जो जो ट्रेक है यह भी कुछ कम नहीं ह यहां घरवटन से जो है यह 27 किलो मेटर का ट्रैक हमने आज जो है ने किया है और बहुत ही जबर्दस ट्रैक था यह तो हमारे साथ यह बच्चे भी थे इन्होंने भी हमको हमारा जो है बड़ा अच्छा ताउन दिया है और कुछ बुजर्ग है तो इनके साहित से भी इन्ह किया लग दिया तो अभी हम सब लोग चाही पी रहे यहां पर वोत ही मजा रहा है आथ वो तेरे। कांसरनाग लेक पिछाए कुछा से शीनक्या रूह थेय। माशाला आथ हुआ हो थेजिए इसा की प्रशनाग लगती अब माशाला। आज हमने कांसरनाग लेक को ट्रेक किया है। माशालला पुम्हत अच्छा लगा और आइंका फिर इंशालला अग्रे साल जिन्गी रही है अजी दोस्तों तो जिस चड़ाई को चड़ने में हमें लगबग डेड़ घंटा लगा उसी चड़ाई को उतरने में हमें 45 मिनिट्स अराउं 45 मिनिट्स लगे लगबग तो हमारा जाधा से जाधा गंटा से हुआ है और अभी हम लोग को सरनाग देखके आ चुके हैं अभी हम लोग इस पर इन से मैदान में है तो मुझे एक्जेक्टली नहीं पता है कहां से आ रहा है पानी लेकिन ग्लेशर से ही आ रहा होगा देखिए आप लोग पहाड के एकदम दामन से निकल रहा है और उपर इसका कोई भी सूर्च निये बागी बस जस यहां से निकल रहा हां जी दोस्तों फाइनली बराबर एक्जेक्ट दो बजे हम लोग वहां पर पहुंचे हैं जहां पर हमने कल राद गुजारी थी मतलब महीनाग जहां पर हमारा समान है उस तरपाल क हमार समान है हम लो पहुंच चुके हैं बहुत जयादा थकान हूई लेकिन मजा या मज़ा एको मजा आपको मजा थाओ जिदो आपको मजा लाए है कासिद हुसैन को कैसा मजा हूँ अगली बार आना चाहोगे दो अज़के ग्रेट तो अभी हमारे बाकी लोगी आने वाले करेंगे यहां से हम लोग या तो कॉंगोटन जाएंगे आज रात के लिए या तो यहीं पर आज रात हम स्टे करेंगे तो आपको आगे बना चलेगा सो यह लट्स गो बरफीली वादियों और ठंडे-ठंडे माहौल में लोग खाना खा रहें अभी जो केमने सुबह बना के र से हम लोग चल रहे हैं तो मतलब ऐसा आप मान के चलिए कि दो पजास पे हम लोग महिनाक से निकले हैं और अभी हम लोग इस खुबसूरत से वैली आफ लार्ज से गुजर रहे हैं यह वाला पैच मेर को बड़ा अच्छा लगा क्योंकि फूल फूल से हैं बहुत ही करना शुरू हो जाते हैं तो पहाड़ों का यही सीन होता है तो जब भी आप कहीं भी किसी भी पहाड़ पे जाएं जो थोड़ा सा अच्छे खासे ऑल्टीट्यूट तो रेंपोट या अंब्रेला अंब्रेला वैसे काम नी करता क्यूंकि हवाय जल रही होती है वैसे लोग जा रहे हैं आगे कोंगोटन की तरफ हमारे बगल में दरिया जा रहा है जबर्दस जबर्दस या अभी तक के दो दिन थे तो दोस्तों फाइनली पांच बजे हम लोग कोंगोटन पहुंच गए हैं मतलब मेरा एक्सपेक्टेड टाइम जो मैंने एक्सपेक्ट किया तो यही असली ट्रेक का मजाए ठीक है अभी हम लोग कोंगोटन पहुंच चुके हैं आपको नजारा दिखा देता हूं एक टेंट दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और और नीचे तो भाई मतलब सौ के करीब टेंट होंगे और हम हम यहां पर टेंट लगा है यह कॉल करने जा रहे हैं वहां पर ठीक है तो यहां पर हमने यह जगा स्लेक्ट करी आज और अभी बन रहा है चूला यह देखिए तो यह यह देखिए तो यह यहां पर चूला बन रहा है जी दोस्तों तो चाय वगर हमने पीली है बना के वड़िया हमने आग पे चाय बनाई और जबरदस्ट चाय बनी थी और अभी हम लोग जा रहें थोड़ सा टहलने के लिए क्योंकि बहुत सारे टेंट से यहां पर तो वाकी सब अभी दाल वगर आज शाम को हमारे डिनर में दाल बनेगी यह देखिए यहां से टेंट शुरू होते हैं यहां पर दो टेंट वहां पर दो है वो है वो है बहुत सारे टेंट और आगे भी बहुत सारे टेंट जो आगे चलके मैं आपको दिखाऊँगा तो यहां से पूरे कॉंबर्टन मतलम जो भी maximum 10 वे इस साइड इन्स दीखो कितने सारे टेंट हैं और जो से यह बाला हमारे हैं ये वाले दो बाकी भी माहल रहे हैं किょ नहीं बना बागी सबी लोग सो चुके हैं उनको एक डेढ़ गंटा हो चुका है सोई हुए तो जो बरतन थे वह हम अभी धोकिल आ हैं वहाँ पर एक नल है तो वहां से हम बरतन होकिला है और थोड़ा सा आग सेखरे थे थोड़ा सा गरमी हुई हमें और अभी हम लोग सोगे हैं तो मतलब आज डे टू का एंड होने जा रहा है और उमिद करता है आप लोग को इस सीडिस प्रसंदारी होगी यहां तक कल हम लोग इंशालला घर चले जाएंगे कल शाम तक घर और शायद हम चले जाएंगे खैर बहुत ज्यादा मज़ा आया आज का दिन भी बहुत जबर दस रहा और अभी हम चलते सोने के लिए इस वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं आप से मिलते हैं अगले वीडियो में मतलब अगली सुभा तब तक ही लिए अलाहाफिज असला